हेलो नमस्कार दोस्तों केसे हूँ आप सभी आप सभी दोस्तों के लिए फिर से नई जोब वेकंसी का अपडेट लेकर आगया हूँ जिहां दोस्तों आज में बात करने वाला हूँ इंडियन ओयल के रिकूरूट्मेंट के बारे में जिहां दोस्तों इंडियन ओयल में लेट कैसे आपको मिलेगा कैसे apply करना है qualifications क्या मांगा गया है आवे दिन का अंतिम्तिती क्या होगा salary क्या मिल सकते है selection कैसे होगा सारी की सारी जनकारी आपको इस वीडियो में दोस्तों मिलने वाला है इसके साथ साथ दोस्तों आप यहां पर भी देख सकते हो IOCL का latest recruitment आ गया है official notification भ इंडिया के candidate यहां पर apply कर सकते हैं Indian oil corporation limited में सो आप लोगों को क्या कैसे करना है सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा बस वीडियो को आगे तक देखते रहना है दोस्तों अगर आप लोगों को Indian oil का job का detail निकालना है तो इसके लिए दोस्तों करना क्या है सबसे पह पिक्सल टीए सी एच टेक बी एल ओ जी एस पी ओ टी जैसे आप यहां पर पिक्सल टेक ब्लोग स्पोर्ट सर्च करोगे यहां पर तो आप लोगों के सामने जो टॉप पर वाप साइट आएगा यह वाला पिक्सल टेक जोब डोमेन नेम भी देख सकते हो पिक्सल टेक 12.blog इसी वाप सैट पर आपको वीजिटी करना है क्लिक करना है जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने डिटेल आजाएगा अगर नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको IOCL का recruitment तो आप यहाँ पर search भी कर सकते हो जैसे आप यहाँ पर IOCL search करोगे तो आपको यहाँ पर IOCL का recruitment देखने को मिल जाएगा यानि कि Indian Oil Corporation Limited का job देखने को मिलेगा जो latest date में update किया गया उस पर आपको click करना है जैसे कि तो यहाँ पर आपको सारा का सारा डीटेल आ जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तो आयो सील का recruitment का डिटेल आ गया है यहाँ पर देख सकते हो जुनियर इंजिनियर एसिस्टेंट का जॉब होने वाला है और यहां पे apply mode online दिया गया है जिहां दोस्तों जो भी यहां पर recruitment निकाला गया है यहां पे इंडियर ओयल में यहां पे आप लोगों को online apply करना है कैसे apply करना है मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं इसक सकता है according आपके post selection process के अगर हम बात करें तो यहां पर दोस्तों आप लोगों का लिखित exam होगा और यहां पर आपका skill और इसके साथ फिसकल टेस्ट भी हो सकता है इसके साथ आप यहां पर educational qualifications का डिटेल भी देख सकते हो application fees का भी डिटेल देख सकते हो जनरल और OBC के लिए 150 पर फिस लगेंगे आवेदन करते समय और अगर आप SCST में आते हैं तो निल है यानि कि दोस्तों अगर आप यहां पर इंडियो नवल में apply करते हो और अगर आप SCST में आते हो तो कोई भी फिस नहीं लगेगा अगर आप जनरल OBC में आते हो तो 1500 रुपे का फिस लगेगा आ आवेदन करते समय आवेदन का अंतिमतिति की बात करें स्टार्टिंग डेट की बात करें तो जो अंतिमतिति है वो 19 मार्च है और जो स्टार्टिंग डेट किया गया था आवेदन जारी किया था वो 8 मार्च को यानि कि अभी आपके पास काफी टाइम है तो आप लोगों को तो दोस्तो 29 March से पहले apply कर लेना है अगर आप यहाँ पर दोस्तो Indian Oil Corporation Limited में apply करना चाहते हो बाकी आपको कैसे apply करना है कैसे official notification निकालना है मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आप नीचे की तरफ आईएगा यहाँ पर आपको link मिल जाएगा जिसमें आपको apply का link official notice का link official notification का link official website का भी link मिल जाएगा तो करना क्या है सबसे पहले तो आप यहाँ पर official notification डाउनलोड कर लेना जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने Indian Oil Corporation Limited का official notification आजाएगा जिसमें आपको detail में सारी की सारी जनकारी मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकती हो Indian Oil Corporation Limited की तरफ से यहाँ पर recruitment निकाला गया है यहाँ पर आप देख सकती हो यहाँ पर देख सकती हो name of the post post code और यहां पर total vacancies गढारा देख सकती हो इसके सासथ यहा पर eligibility criteria experience educational का qualitative का detail इसके सासाथ यहाँ पर Someone की से होगा application application फिस क्या लगने माला है इसके साथ यहां पर कैसे आपको apply करना है how to apply का detail भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे आप scroll करके नीची की तरफ आओगे तो यहां पर दोस्तों कैसे आपको apply करना है यहाँ पर आप देख सकते हो हाउ टू अप्लाई का डीटेल भी दिया गया है इसके साथ यहाँ पर आपको अप्लाई का लिंक वगरा भी मिल जाएगा जिसके आप क्लिक करके बिलकुल आसानी से यहाँ पर दोस्तों इंडियन ओयल कॉर्परेशन लिम्टेट में अप विदन कर सकते हो अगर आप लोग इंटरेस्टेट हो आप लोग जोब की तलास कर रहे हो आपको अच्छी खासी और्गनाजेशन के साथ हैंसम सालरी के साथ जॉब करना है तो आप लोग जरूर से जरूर यहाँ पर ट्राई कर लेना यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको सब क कुछ बता दिया है फिर भी कुछ डाउट है तो कमेंट में बता देना और हाँ जाते जाते में आप लोगों को और important बात बता दू यार कभी भी अगर आपको कोई call करके mail करके नोकरी के लिए से किमांग करें तो आपको किसी को कोई भी पैसन नहीं देना है नोकरी के जासे में आके बाकी यहाँ पर मैंने आपको सब कुछ बता दिया है और मिलेंगे दूस्तों हम किसी नई जोब अपडेट की साथ तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक क्यार